प्रधानमंत्री मोदी अपने कक्ष में बैठकर मुख्यमंत्री नीतीश कुमार का इंतजार कर रहे थे और मुख्यमंत्री नीतीश कुमार हाथों में फूलों का गुलदस्ता लिए प्रधानमंत्री के कक्ष में दाखिल होते हैं और प्रधानमंत्री वहीं पर बैठकर नीतीश जी का इंतजार कर रहे थे। जैसे ही प्रधानमंत्री के कक्ष में नीतीश कुमार एंट्री लेते हैं, नरेंद्र मोदी मुस्कुराते हुए नीतीश कुमार से कहते हैं, आप कहाँ चले जाते हैं हम लोगों को छोड़कर? और इस सवाल के जवाब में नीतीश जी कहते हैं, हाथ जोड़कर कहते हैं कि हो जाता है कभी-कभी, अब हम कहीं नहीं जाने वाले हैं। और उसके बाद दोनों नेता मुस्कुराते हुए अपने अपने कुर्सी पर बैठते हैं। तकरीबन 10 मिनट तक दोनों की बातचीत होती है और नीतीश कुमार लगातार 10 मिनट प्रधानमंत्री मोदी को यह समझा रहे थे कि कैसे राजद और कांग्रेस वालों ने उनको परेशान करके रखा हुआ था। 17 महीने जो सरकार चली उसमें नीतीश कुमार के साथ क्या-क्या दिक्कतें आई वो प्रधानमंत्री मोदी को नीतीश जी समझा रहे थे और प्रधानमंत्री भी बड़ा धैर्य से नीतीश कुमार के हर बात पर गौर कर रहे थे। प्रधानमंत्री मोदी के सामने नीतीश कुमार ने इंडिया गठबंधन में हो रही दिक्कतों का भी जिक्र किया, बताया कि आखिर कैसे उनको परेशानी हो रही थी। और प्रधानमंत्री मोदी ने जब उनसे पूछा कि आप हम लोगों को छोड़कर कहाँ चले जाते हैं, तब नीतीश कुमार ने हिचकते हुए जवाब दिया, कभी-कभी इधर-उधर हो जाता है, अब हम कहीं नहीं जाने वाले हैं। और फिलहाल सुर्खियों में यही बना हुआ है कि कल 10 मिनट के मुलाकात में मोदी और नीतीश के बीच में क्या-क्या बातचीत हुई। पहले चर्चा हो रही थी कि सीट बंटवारे को लेकर बातचीत होगी, इस बात पर भी चर्चा हो रही थी कि मंत्रिमंडल विस्तार किस तरीके से होगा, इस पर भी चर्चा होगी। लेकिन मुलाकात के बाद जो जदयू के सूत्र बता रहे हैं वो यही बता रहे हैं कि ना तो मंत्रिमंडल के विस्तार पर चर्चा हुई और ना ही लोकसभा के सीटों के बंटवारे को लेकर कोई भी चर्चा हुई। चर्चा सिर्फ इतनी हुई कि इंडिया गठबंधन में नीतीश कुमार को क्या परेशानी हो रहा था। चर्चा सिर्फ इतनी हुई कि कांग्रेस और राजद वाले कैसे नीतीश कुमार को परेशान करके रखे हुए थे। और चर्चा ये भी हुई कि वर्तमान में पूरे भारत का राजनीतिक परिदृश्य क्या है। नीतीश कुमार नरेंद्र मोदी से मिलकर निकलते हैं, मीडिया में सीधा-सीधा बयान देते हैं कि दो बार हम इधर-उधर हो गए, अब की हम कहीं नहीं जाएंगे। हालांकि बिहार के लोगों के लिए यह हास्यास्पद विषय हो सकता है, लेकिन अब मुख्यमंत्री जब बोल रहे हैं तब आपको उनकी बातों का भरोसा ना चाहते हुए भी करना ही पड़ेगा। लेकिन सबसे जो मजाकिया अंदाज में पूछा गया सवाल था वो नरेंद्र मोदी के द्वारा पूछा गया और सवाल ये था कि आप हम लोगों को छोड़कर कहाँ चले जाते हैं, और इसके जवाब में हिचकते हुए मुख्यमंत्री, माननीय मुख्यमंत्री जी ने कहा कि हो जाता है कभी-कभी, अब की हम कहीं नहीं जाएंगे। और कल से लेकर आज तक बिहार में सबसे ज्यादा जो चर्चा जिस बात की हो रही है वो यही हो रही है कि प्रधानमंत्री मोदी से मिलने के बाद उनकी क्या परिकल्पना रही होगी और जब वो मिले तो उनकी क्या बातचीत हुई होगी। फिलहाल तो यही सामने आया है कि मोदी जी ने कहा था कि आप हम लोग को क्यों छोड़ते हैं और नीतीश जी ने कहा कि अब बिल्कुल नहीं छोड़ेंगे। हालांकि मोदी जी से मिलने के बाद नीतीश कुमार अमित शाह से मिलने गए थे, आज वो लाल कृष्ण आडवाणी से मिलने वाले हैं। हाल ही में लाल कृष्ण आडवाणी जी को भारत रत्न देने का घोषणा हुआ है और उनको नीतीश जी बधाई देने के क्रम में आज मिलने जाने वाले हैं। मिला जुलाकर प्रधानमंत्री मोदी को नीतीश कुमार ने अपनी परेशानियों से अवगत कराया, बताया कि कैसे कांग्रेस और आरजेडी वाले उनको परेशान कर रहे थे, बताया कि कैसे कैसे उनको सरकार चलाने में दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा था, बताया कि इंडिया गठबंधन का हाल बेहाल क्यों है और उसमें क्या-क्या चीज गड़बड़ है। और सूत्रों के मुताबिक नरेंद्र मोदी बहुत धैर्यतापूर्ण तरीके से नीतीश कुमार की बातों को सुन रहे थे और उनकी बातों पर पूरा गौर भी कर रहे थे। प्रधानमंत्री मोदी और नीतीश कुमार की तस्वीरें भी सोशल मीडिया पर वायरल हो रही हैं। कहा जा रहा है कि देखिए ये लोग एक ही हैं और हमेशा एक ही रहेंगे। मिला जुलाकर प्रधानमंत्री मोदी और नीतीश कुमार की मुलाकात ठीक ठाक रही। मोदी जी भी तंज कर दिए कि छोड़कर मत जाइएगा और नीतीश जी भी आश्वासन देकर आ गए कि अब की छोड़कर जाने का सवाल पैदा नहीं होता। बाकी आपकी इस पर क्या प्रतिक्रिया है कमेंट बॉक्स में बताइएगा। मेरा नाम प्रशांत है, बहुत बहुत धन्यवाद।